व्रत के लिए पाँच मिनट में बनाए आलू के कुरकुरे का पकौड़े, बिल्कुल ये चटपटा सा बनेगा और व्रत में तो सबको चटपटा सा तीखा सा खाने का मन करता है, तो ये बहुत स्वादिष्ट बना है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक आलू को छील के अच्छे से धुल लिया है। धुलने के बाद हम कद्दूकस कर लेंगे और मैंने यहाँ कद्दूकस कर लिया। इसमें डालेंगे कुट्टू का आटा तीन चम्मच। आप कुट्टू का आटा नहीं है तो आप सामा का आटा में भी बना सकते हैं, सिंघाड़े के आटे में भी बना सकते हैं। और इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, सेंधा नमक डालेंगे अपने हिसाब से, जीरा डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे। इसे डाल के हम अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। आप अदरक भी डाल सकते हैं, धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नहीं डाल रही हूँ। और इसमें पानी नहीं डालना है, बिल्कुल जैसे प्याज का पकौड़ा बनाते हैं उसी तरह से इसको बनाना है। इस तरह से मिला लेंगे और जैसे प्याज का पकौड़ा बनाते हैं इसी तरह से बना कर रख लेंगे टिक के। मैंने घी को अच्छे से गर्म कर लिया है और एक एक करके इसमें डाल देंगे। आपको घी में नहीं बनाना है तो जिसमें भी आप खाते होंगे उसी में आप बना लीजिए, तेल में या घी में, लेकिन मैं यहाँ घी में बना रही हूँ। और एक एक करके इसी तरह से पकौड़े सारा बन डाल देंगे और जैसे हल्का सा नीचे से सीखने लगे तब हम इसको पलट लेंगे। इस तरह से हम पलट लेंगे। ये बहुत टेस्टी लगता है इसका पकौड़े, बिल्कुल कुरकुरा सा बनेगा। पलटने के बाद से फिर हम दो तीन मिनट तक सेकेंगे बिल्कुल हल्के आंच पे, नहीं तो जल जाएगा। ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे। घी इसमें ज़्यादा बचा था तो घी मैंने निकाल लिया है और एक चम्मच घी में डालेंगे जीरा। जीरा जैसे चटक जाए तो इसमें डालेंगे मूंगफली। मूंगफली को डालकर हम अच्छे से भून लेंगे और गैस को लो रखेंगे और उबला हुआ कटा हुआ आलू डाल देंगे इसमें और साबूदाना डाल देंगे भिगोया हुआ, कटा हुआ हरी मिर्च, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, सेंधा नमक, जीरा पाउडर आधा चम्मच। इन सारी चीज़ को डाल के अच्छे से हम मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और हल्के आंच पे अच्छे से इसको पकाएंगे। आप अदरक और धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नहीं डाल रही हूँ। और ये देखिए ये अच्छे से पक चुका है और पकने के बाद से हम नींबू का जूस डाल देंगे और इसे हम चलाएंगे, मिक्स करेंगे। फिर हम पंद्रह सेकंड के लिए ढक के छोड़ देंगे। फिर गैस को हम बंद कर लेंगे। ये बन के तैयार हो गया है। ये साबूदाना खिचड़ी बन के तैयार है। आप इसमें अदरक धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नहीं डाल रही हूँ। इसको साइड में रख देंगे। और मैंने यहाँ रामदाना लिया है। रामदाना को अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया। कंकड़ जितना होता है उतना अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है। एक भी कंकड़ इसमें छूटेगा तो खाने में दांत के नीचे लगेगा तो अच्छा नहीं लगेगा। और इसको भूनने के लिए हम कढ़ाई को अच्छे से हम गर्म करेंगे। इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी से एक कटोरी और इसे लगातार हम चलाते रहेंगे हाई फ्लेम पे। जैसे ये लावा चटकने लगे तो ऊपर से प्लेट या थाली लगा कर हम इस तरह से भून लेंगे, नहीं तो इसका लावा जितना चटकेगा ना वो बाहर गिरने लगेगा। और ये अच्छे से चटक गया है, सारा भून गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। फिर इसी तरह से हम डालेंगे, इस तरह से चलाते रहेंगे और जैसे चटकने लगे तो हम ऊपर से इस तरह से ढक्कन लगा देंगे, कोई भी चीज़ लगा देंगे, इस तरह से चटकने लगेगा और इस तरह से हिला लेंगे थोड़ा। रामदाना लावा अच्छे से बन गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और ये गरम गरम फरार बनके तैयार है। और ये जो रामदाना लावा है और एक गिलास दूध है, दूध में इसको डाल के और चम्मच से हिला के और इसमें पी लेंगे। और आपको चीनी डाल के पीना है तो आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं। अगर आपको फरार बनाने का मन नहीं कर रहा है तो आप रामदाना भून लीजिए और दूध में डाल के पी जाइए और एक दो मीठा खा लीजिए, एक केला खा लीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ।